जैसे कि आज हम आपको इस इंजेक्शन के बारे में बताएंगे, इस इंजेक्शन का उपयोग कहाँ किया जाता है, किस समस्या, किस रोग, किस बीमारी में, जब मरीज को कौन सा दिक्कत रहता है तो डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है। इसका डोज क्या होता है, ये कितने उम्र से कितने एज तक लगना चाहिए, पूरा डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में देंगे। जिनकी नसें बहुत ज़्यादा ब्लॉक होती हैं, जिनको चलने में समस्या होता है, अगर वो बैठ जाते हैं तो फिर उठ नहीं पाते हैं, उठते हैं तो उनके घुटनों में दर्द रहता है, तो उन समस्याओं में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और जैसे कि हाथ व पैरों में या कमर में जकड़न की समस्या हो जाती है, वहाँ दर्द की समस्या रहती है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है।
जैसे
जैसे अगर वो बैठ जाते हैं और फिर बैठ करके अगर वो खड़े होते हैं तो उनकी नसों में ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, तो उस कंडीशन पर डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है। जैसे किसी व्यक्ति को भूख कम लगना, पोषण की कमी, तो इन समस्याओं में भी डॉक्टर के द्वारा ये इंजेक्शन लगाया जाता है। विटामिन की कमी हो जाती है तो उसे पूरा करने के लिए इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और इस इंजेक्शन का उपयोग एनीमिया की समस्या में उपयोग किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। ये इंजेक्शन नसों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपको नसों में कोई प्रॉब्लम है या फिर आपको सर्वाइकल का प्रॉब्लम है तो ये उसे ठीक करता है। या फिर गर्दन की नसें काफ़ी ज़्यादा दर्द होती हैं तो उस समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। और बार बार कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है या फिर दर्द हमेशा बना रहता है तो ये उसे भी ठीक करता है।
है।
आप सीधा बैठ नहीं पाते हैं, आप सीधा खड़े नहीं हो पाते हैं, तो इस प्रॉब्लम को ये इंजेक्शन ठीक करता है। जैसे सोते टाइम नसों का चढ़ना, आप जैसे आप सोते हैं फिर आप सुबह उठते हैं तो ऐसे लगता है कि अकड़ गया या अकड़न की समस्या हो गई, एक नस दूसरे नस पे जैसे अकड़ गया है, तो उस समस्या को यानी हो रहे दर्द और उस प्रॉब्लम को ये ठीक करता है ये इंजेक्शन। जैसे अगर किसी को भूलने की बीमारी रहती है या फिर गठिया से संबंधित कोई बीमारी रहती है तो उस मरीज को ये इंजेक्शन लगाया जाता है।
इंजेक्शन।
और इस इंजेक्शन का उपयोग अगर किसी को हार्ट या दिल की कोई बीमारी या समस्या है तो इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा इस समस्या में भी किया जाता है। कैंसर और मांसपेशियों की ऐंठन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है।
है।
मानसिक तनाव की कंडीशन में या भूलने वाली प्रॉब्लम में इस इंजेक्शन का काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। जैसे कि और इस इंजेक्शन का उपयोग हाथ या पैरों के मांसपेशियों में दर्द होना या पैरों के नीचे तलवे में दर्द होना, तो इस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है।
जैसा है।
और जैसे कि हाथ व पैरों में सुन्न हो जाना, जैसे वो काम ही ना करे तो उस समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है।
है।
और इस इंजेक्शन का उपयोग खून की कमी को यानी एनीमिया वाले प्रॉब्लम में भी इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। ये इंजेक्शन आईएम और आईवी दोनों प्रकार से लगा सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर डॉक्टर इस इंजेक्शन का उपयोग आईएम ही करते हैं, यानी कमर पर ही ये इंजेक्शन लगाते हैं।
है।
कुछ डॉक्टर इस इंजेक्शन को आईवी रूट से ही देते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये देखा गया है कि इस कंडीशन में पेट में दर्द होने लगता है, तो इसकी वजह से ये इंजेक्शन आईएम ही डॉक्टर के द्वारा ज़्यादातर दिया जाता है। और इसका डोज की बात कर रहे हैं तो पेशेंट के एज और उसके बॉडी वेट और उसकी प्रॉब्लम और उसके रोग यानी उसकी समस्या को देखते हुए इस इंजेक्शन को एक दिन छोड़ के दूसरे दिन या फिर एक दिन या तीसरे दिन या हफ्ता में तीन बार इस इंजेक्शन को आप लगा सकते हैं।
है।
चलिए इस इंजेक्शन के साइड इफेक्ट जान लेते हैं।
हैं।
जैसे अगर किसी को इंजेक्शन लगता है तो उसे कई बार चक्कर आ जाता है, लाल चकत्ते या फिर बहुत ज़्यादा खुजली होती है, स्वेलिंग की समस्या आ जाती है। तो अगर आपको ये सब प्रॉब्लम देखने को मिले तो ये इंजेक्शन ना लगाएं और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें। अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना लें।